हलो दोस्तों आप सब कस्वागत है आपके अपने चैनल हेल्थ टिप्स हिंदी में दोस्तों आज मैं आप सब के लिए एक बहुत ही महत्वपुन टॉपिक लेक्याई हूँ आज मैं आपको बताने वाली हूँ एक चम्मच रोज खाईए पेट के निचले भाग की चर्बी को ठूंडते रह जाओगे आप आए जानते हैं इसके बारे में पूरी जानकारी आज कर लोगों का लाइफ स्टाइल इतना बदल चुका है कि वो अपने शरीर का ध्यान बिल्कुल भी नहीं रख पाते हैं यही कारण है कि आज हर दूसरा व्यक्ति मोटा पेस एक रस्त है इस सब चीजों का शरीर पर साइड इफेक्ट्स भी होता है इसलिए आप इन पाउडर और दवाओं का सेवन ना करें बसे मैं आपको बता दूं कि शरीर पे चर्वी जमने कमों के कारण अन्यमित खान पान और दिन चर्या है इसलिए इसका उपचार भी आपके खान पान और द जीरा आज ये समय में व्यक्ति हिल्थ के लिए नहीं बलकि स्वात के पीछे भागता है इसलिए हम जो घरेल उपाय आपको बता रहे हैं वो हेल्थी होने के सासा टेस्टी भी हैं तो आप इसे मजे से अपना सकते हैं इस उपाय में आपको दो चीजे इस्तिमाल करनी है जि चरवी भाव्यर तो इसलिए आपो इन दोनों को अपने खाना पान में अवश्य करना है और शामिल करने का सबसे अच्छा तरीका है कि आप इसका मिश्रन तयार कर लें तो आए जानते हैं के लिए और के आफे मिश्रे के बत्स अदवूत मिश्रन को कैसे तयार करना है 대ього मि से छोटे-छोटे टुकडों में काट लें और अची तरह मैश कर लें इसके बाद आप पतवे पर जीरा भून लें और बारिक पीस कर आपको इस भूने हुए जीरे को मैश किये हुए केले में मिलाना है और फिर इस मिश्रन को खाना है ये उपाय आप दिन में कम से कम दो बार और अवश्य करें इसे लगातार सार देन तक करें इस मिश्रन का नियमित सेवन सत पर्तिशत आपके शरीर मुख्यता पेट के आसपास की लड़की हुई चरवी को हटाता है इसके साथ एक और उपाय है वो है इसमें आपको अदरक, लॉंग, शेहत, नीमबू और दालचीन और पानी को हलका गर्म होने दें इसके बाद आप इसमें आदा चमच दालचीनी पाउडर चार लॉंग और एक छोटा टुकड़ा अदरक भी डाल दें और पानी को तब तक उबलने दे जब तक वो आधा न रह जाए इसके बाद तयार पे को कुछ दे ठंडा होने के लिए चोड़ दे जब पे पीने लाइक गुनगुना रह जाए तो आप इसमें एक चमच शहद और आदा चमच निंगु का रस मिलाए बस इस तरह आपके वजन कम कर देने वाली ड्रिंक तयार है और शरीर पर जमा अतिरिक्त चर्वी को हटाने वाली चाय तयार हो जाएगी अब मैं आपको बता दे हैं इसके परियोग भी थी कि आपको इसको कब पिना है कब कब सेवन करना है इस चाय का सेवन आपको दिन में दो बर करना है पहला तो आप इसे सुबह सुबह खाली पेट पिए और दूसरा राप को सोने से आदा घंटा पहले ये चाय देखते ही द पारगर औश्यदियों का परयोग किया जा रहा है इसलिए इस चाय की एक खास बात ये भी है कि ये सिर्फ मुटा पाही नहीं कम करती बलकि शरीर को अनेक रोगों से भी बचाती है जिससे शरीर पूर्ण रूप से हल्दी रहता है उमीद करती हूं दोस्तों कि आपको हमारी पसंद आई होगी अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज करें कमेंट करें अगर आप हमसे कुछ पूछना चाहते हैं या तो आप अपकी परिश्यानी पोक्स पर कमेंट कर सकते हैं दोस्तों हमारे चैनल हेल्थट हिंदी को सब्स्राइब करना न हूले हम फिर मिलेंगे आपकी प्राब्लम हमारी solution के साथ मैं आऊंगी रोजाना नए नए घरे लूप चारों के साथ जिससे आप अपने परेशानियों को दूर कर सकते हैं तब तक के लिए fit रहे healthy रहे खुश रहे Thank you